कि प्यार और मंता से भरी आवाज आशिर वाज से इंगे मेरे सवेरा है मेरे चेरे की खुशी का राज मेरी मां का हस्ता चेरा है कि बेहत करीब आकर बेहत दूर हुआ है कोई कि बेहत करीब आकर बेहत दूर हुआ है कोई ना जाने क्यों मजबूर हुआ है कोई कि बेहत करीब आकर बेहत दूर हुआ है कोई कसूर करके बेकसूर बना है कोई मुझसे विछेंडेक बाद मशूर बना है कोई कि बाहर वारिष की बुंदे वरसरी और अंदर मेरी आखें, कि बाहर वारिष की बुंदे वरसरी और अंदर मेरी आखें, कि बसफर कितना है दोनों में, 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 वो राहत के लिए वरसरी औ कि रिष्टों की डोर मेरी टूटती जा रही है, जिन्दगी मुझसे कहीं पीछे छूटती जा रही है, कि रिष्टों की डोर मेरी टूटती जा रही है, जिन्दगी मुझसे कहीं पीछे छूटती जा रही है, कि जीने के लिए जो कुछ खुशियां मची थे मेरे पास, कि जीने के लिए जो कुछ खुशियां मची थे मेरे पास, वो खुशिया भी अब मुझसे रोटती जा रही है, वो खुशिया भी मुझसे रोटती जा रही है, कि मैं अब इसलिए भी नहीं करता अपनों से बाते कि मैं इसलिए भी नहीं करता अपनों से बाते क्योंकि वो मुझे समझने की कोशिशी नहीं करना चाते कि मैं इसलिए भी नहीं करता अपनों से बाते क्योंकि वो मुझे समझने की कोशिशी नहीं करना चाते बस कहने के कि एक रोटी नजाने क्या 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 कराती है, एक बाप से उधारी कराती है, तो एक माँ के इससे मधूरी दे जाती है, एक भोली भाली मासुम लड़की को मिखानों में नचाती है, एक रोटी नजाने क्या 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 क्य लगता है माली को कोई नया फुल भागया है। कि मैंने इश्क का सबसे दर्द भरा मुकाम देखा है। मैंने इश्क का सबसे दर्द भरा मुकाम देखा है। मैंने मेरे यार की जेब में मेरे महभूप का रुमाल देखा है। कि उस राज सिर्फ तनहाई मेरे साथ थी, कि उस राज सिर्फ तनहाई मेरे साथ थी, सुना था कि उस राज उसकी सगाई थी, कि एक राक्षस कर रहा था वार पर वार वो विचारी कर रही थी पुकार कि एक राक्षस कर रहा था वार पर वार वो विचारी कर रही थी पुकार 20 से जादा बार चाकू मारी सिर्पर मारा पत्थर कि बीस से जादा वार चाकू मारी सिर पर मारा पत्थर आस पास लोग खड़े थे देख रहे थे मोन बनकर कि अकबार में भी हर अफते एक ही ख़बर पढ़कर रूख आप उठती है कहीं पर वेटी काट करतों की हत्यारों की मोत मरती है एक अनियत मर गई हेवानियत जिंदा है कि जब मापने करीब होते है तो में मा की वेल्यूने करते है मतलब लड़के लोग अश्पेशली जब मा चली आगी तो मतलब एक बेटेक साथ क्या होगा तो उस पर लिखी है कि अब वो पायल की जंकार सुनाई नियती वो चूडियो की खनकनहट सुनाई नियती कि अब वो पायल की जंकार सुनाई नहीं रहती, वो छूड़ीयो की खनकनहत सुनाई नहीं रहती, अब वो प्यारी हवास नहीं रहती, क्यों टो जाता है मातरा लावällt अलब समेवर मंगर अमा तु दिखाई नहीं देती, कि तेरे आटे में सनेवी हाथ मा आप नजर नहीं आते हैं कि निकल तो जाता है मा तेरा लाल दो वक्ती रोटी कमाने के लिए कि निकल तो जाता है मा तेरा लाल दो वक्ती रोटी कमाने के लिए मगर मा कोई नहीं ये रोटी बना कर खिलाने के लिए कि निकल तो जाता है मा तेरला दो वक्ती रोटी कमाने के लिए मगर अब मा कोई नहीं रोटी बना कर खिलाने के लिए अब चीज़े मुझसे जब गर कर टूट जाती है न मा तो कोई नहीं है चिलाने के लिए वो प्यारे हाथ नजर नहीं आते मा जो उटते थे मुझे मानने के लिए कि प्यारे हाथ नजर नहीं हाते मा जोटते थी मुझे मानने के लिए होली का रंग फीका सा लगता है मा जलता दिया होने के बावजूद भी हर तरफ अंदिरा सा लगता है मा कि होली का रंग भी फीका सा लगता है मा जलते दियो हने के बावजूद भी हर तरफ अंद हर दीन, हर पल, हर दीन, हल पल, हर शर्ण, हर रात, तेरी यात भूँ सताती है, तेरी जाती है, तेरी पहुद यात अतों है।